जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका defence exam master पे। मेरा नाम है shivam saraswat और आज मैं तुम्हें पढ़ाने वाला हूं क्या, तुम्हें स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा, current affairs ऑफ December 2023 और हैप्पी न्यू ईयर, यानी कि कल क्या है, 1 जनवरी 2024, 2023 का आखिरी दिन है। मैं इसको एंड करना चाहता था अच्छे नोट पे तुम लोगों की पढ़ाई के साथ, ताकि तुम लोगों को कुछ ऐसा पढ़ाऊं जो पेपर में भी हेल्पफुल हो और मजा आ जाए पढ़ के। तो, तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं December 2023 के current affairs. 50 क्वेश्चंस हैं, उनके नीचे मैंने नोट्स भी ऐड किए हैं। इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में जो हमारी कम्युनिटी का लिंक है, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहां से मिल जाएगी। और वीडियो तो यहाँ पे रहने ही वाली है तुम लोगों के लिए हमेशा। तो थोड़ा सा मैं आगे चलना चाहूंगा यहाँ पे, थोड़ा सा बेटा मैं अगर आगे चलूं, आगे अगर हम मूव करते हैं तो जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हो, न्यू ईयर की विशेष है मेरी तरफ से आप सभी को, आप सभी को मेरी तरफ से न्यू ईयर की विशेष तो है ही, <clears throat> ठीक है। और आप इस नंबर पे मुझे फॉलो भी कर सकते हो, व्हाट्सएप करके मेरे से कनेक्ट कर सकते हो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी में कोई दिक्कत आ रही है तो। यहाँ पे सारे लिंक्स मैंने डाल दिए हैं। अब अगर मैं आगे चलता हूं थोड़ा सा, ठीक है, यहां से मैं अगर आगे चलना चाहूं तो हम आएंगे थोड़ा सा आपके नीचे की तरफ। नीचे की तरफ में कहां पे हम जाएंगे, हम यहां पे जाने वाले हैं आपके क्वेश्चन पे। अरे ये क्या खुल गया, ये तो खुल गया। अरे न्यू ईयर की विशेष दे रहा है ये पीडीएफ भी आपको, तो happy new year 2024 in advance to each and every one of you. ये आपका 2024 उपलब्धियों से भरा रहे, आपके सारे जितने भी एग्जाम्स आप दें, यही मैं ईश्वर से कामना करता हूं आप सभी बच्चों के सारे एग्जाम पास हों। भाई का सपोर्ट तो तुम्हारे पास हमेशा से रहता ही है और रहेगा भी। आगे चलते हैं बच्चों, अब आता है हमारा आज का मेन कार्यक्रम जो हम चालू कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या हुआ है कार्यक्रम, कहानी कुछ ऐसी है बेटा। Which union ministry, पहला क्वेश्चन है, ध्यान से सुन लेना। Which union ministry has launched a national protocol to provide training of Anganwadi workers to help children, to help children with disabilities. तो कौन सी मिनिस्ट्री ऐसी है जिसने क्या लॉन्च किया है, नेशनल प्रोटोकॉल लॉन्च किया है ताकि आंगनवाड़ी वर्कर्स को ट्रेन किया जा सके, ताकि वो डिटेक्ट कर सके किस बच्चे में डिसेबिलिटी है। डिसेबिलिटीज का केस ये है कि अर्ली स्टेज में अगर वो पकड़ ली जाती है तो बहुत ज्यादा कारगर होता है, बच्चे का आने वाला जीवन बच जाता है। तो ये आंगनवाड़ी का जो डिपार्टमेंट होता है ना, ये आता है ministry of women and child development के अंदर। बी इज द आंसर। और मैं तुम्हें एक चीज बताऊं, मैंने तुम्हारी हेल्प के लिए यहाँ पे नीचे ना आंसर्स भी पुट किए हैं, प्लस इसके बारे में थोड़े से मैंने नोट्स भी डाले हैं ताकि तुमको पढ़ाई करने में मदद हो जाए, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने यहां पे डाली हैं। अब अगर मैं आगे चलना चाहूं, ठीक है, आगे अगर मैं चलना चाहूं तो देखो यहां पे क्या है, जैसा कि हम लोग हम लोग अभी देख पा रहे थे कि आंगनवाड़ी का जो इकोसिस्टम है, थोड़ा सा मैं यहां पे अगर तुमको बताऊं तो ओवर आठ करोड़ चिल्ड्रन जन्म से लेकर छह साल तक का बच्चा जब तक होता है ना, तब तक वो आंगनवाड़ी के उनमें सेंटर्स में जाता है, है ना। वहां पे उनको डेली बेसिस पे बच्चों को भेजा जाता है। तो women and child development ministry जो है ये टेक केयर करती है इसका। और एक ड्राफ्ट आया था national policy for persons with disabilities 2021। One third of disabilities जो हैं देश के अंदर वो प्रिवेंटेबल हैं अगर उनको अर्ली स्टेज पे डिटेक्ट कर लिया जाए। ये बात याद रखो, अर्ली स्टेज पे अगर आप उनको डिसेबिलिटीज को डिटेक्ट कर लोगे ना तो आगे आने वाले जीवन में दिक्कत नहीं होगी। So they are detected in and adequately addressed, अगर उनको पता कर लिया जाए तो बच्चे का जीवन बच जाता है उसमें। यही चीजें हैं। आगे अगर मैं बात करूं, अगला क्वेश्चन आ रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर दो। दोस्तों ध्यान से सुनना, किस कंट्री ने क्या किया है, स्क्रैप किया है world's first smoking generation ban to fund tax cuts. अब ये कंट्री है तुम्हारा न्यूजीलैंड। ये कंट्री तुम्हारा कौन सा है, ये कंट्री के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये कंट्री है तुम्हारा कौन सा, न्यूजीलैंड। ठीक है, ये आपका काम किया है भाई साहब न्यूजीलैंड ने। किसने किया है, न्यूजीलैंड ने। न्यूजीलैंड में क्या हुआ था, न्यूजीलैंड की सरकार ने 2022 में क्या खेल किया था, उन्होंने एक वर्ल्ड लीडिंग लॉ लाया था कि बैन कर दी जाएगी स्मोकिंग फ्यूचर जनरेशंस के लिए, to help pay for tax. 2009 के बाद जो बच्चे पैदा होंगे ना उनको सिगरेट की आप बिक्री नहीं कर सकते, आप नहीं खरीद सकते सिगरेट। यहां पे मैंने डाला भी है कि those born after January 2009 from ever being able to legally buy cigarettes. अब इन्होंने इसको वापसी कर लिया, ठीक है ना, क्योंकि वहां सबसे ज्यादा डेथ जो हो रही थी ना वो सिगरेट के धुएं की वजह से, और सिगरेट पीने वाले लोगों की हो रही थी, है ना। और इसकी वजह से हेल्थ सिस्टम को बिलियंस एंड डॉलर्स का क्या हो रहा था, घाटा हो रहा था, तो उसको बचाने के लिए पर इन्होंने वापसी ले लिया। अब आते हैं अगली चीज की तरफ, है ना। पहले तो ये लाए थे, अब इन्होंने वापस कर लिया, अब जो भी कारण रहा इनका। आगे अगर मैं चलना चाहूं, अगला क्वेश्चन जो है बेटा तीसरा नंबर का, वो क्वेश्चन तुम्हारा है कि विच अफ्रीकन कंट्री, जैसा कि तुम्हें स्क्रीन पे दिख रहा है कि which African country announced to construct its first utility scale geothermal energy independent power producer, IPP जिसके बोला जाता है। तो ये है तुम्हारा जिम्बाब्वे। ये कौन सा है तुम्हारा, जिम्बाब्वे है, ठीक है। ये तुम्हारा क्या है, जिम्बाब्वे। अब जिम्बाब्वे ने क्या किया है, ये पहला क्या बनाएगा, geothermal energy independent power producer बनाएगा and support the reduction of green house gases. Green house gases कौन सी है, जो भी मुझे कमेंट करके बताओगे तुम लोग, अब ये तुम्हारी दायित्व, तो तुम लोग मुझे कमेंट करके ये बताओगे कि ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं। ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से एनवायरनमेंट पे बहुत ज्यादा खतरनाक असर पड़ता है, ओजोन लेयर डिप्लीट होती है और बहुत सारी चीजें ऐसी जिनसे ग्रीन हाउस एमिशंस होते हैं, वो क्या है वो तुम बताओगे। पर मैं यहाँ पे तुमको एक बहुत मजेदार बात बताता हूँ। <clears throat> एनर्जी सेक्टर जो है पर्टिकुलरली जिम्बाब्वे के अंदर बहुत बड़ा एक कारण है किसके लिए, ग्रीन हाउस एमिशन के लिए। तो सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन है टोटल एनर्जी जनरेशन इन 2021, वहां पे 29% जो होता है ना एनर्जी जनरेशन होता है नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज। अब नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज कौन से होते हैं, अगर मैं तुम्हें बताऊं नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज जिनको वापस से जनरेट नहीं किया जा सकता, petroleum and fossil fuels, fossil fuels, ठीक है, जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं तुम्हारे, यानी कि पेट्रोलियम एंड कोयला, कोल, एक बार खत्म हो गया तो वापस थोड़ी ना जनरेट कर सकते हो आप, नहीं कर सकते। ये नॉन रिन्यूएबल जिनको एक बार खत्म हो गया तो वापस प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। इन अब अब इसका उल्टा अगर मैं बताऊं तो रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज से यहाँ पे इकहत्तर परसेंट बिजली बनाई जा रही है। जैसे हाइड्रो पावर हो गया, इसका लार्जेस्ट शेयर हाइड्रो पावर यानी डैम बना के आप बिजली बना रहे हो, वहां पे आप पानी तो बहुत सारा है, सत्तर प्रतिशत से ज्यादा जो है अर्थ की कंपोजिशन ही वाटर से है, ठीक है, तो हाइड्रो पावर से आप बिजली बना रहे हो। अब वो है आपका क्या, रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स, वो एनर्जी रिसोर्स जो कभी खत्म नहीं होता, जो बार बार यूज में लाया जा सकता है। हाइड्रल एनर्जी हो गई आपकी, ठीक है, सोलर एनर्जी हो गई आपकी, ये सारी किस तरीके की एनर्जी है आपकी, रिन्यूएबल एनर्जी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन के बारे में अगर मैं बात करता हूं, क्वेश्चन नंबर चार आता है बेटा कि रास महोत्सव और रास लीला फेस्टिवल ये कहां पे मनाया जा रहा है, किस राज्य में मनाया जा रहा है? तो इसका आंसर है बेटे मेरे प्यारे बच्चों आसाम में, ठीक है, आसाम, यहां पे मैंने लिखा हुआ है। तो ये आसाम का एक माजुली द्वीप है, there is a river island, river island है माजुली। अब इस पे क्वेश्चन आया है कि इकलौता रिवर आइलैंड कौन सा है? आसाम में एक द्वीप है माजुली करके एक द्वीप है जो लार्जेस्ट इनहेबिटेड रिवर आइलैंड है। इस पे क्वेश्चन बनता है, याद रखना कौन सा है। ये स्टार बना रहा हूं ताकि तुम्हें याद रहे, स्क्रीनशॉट ले लेना या कॉपी में लिख लेना, माजुली द्वीप है। अब इसमें अगला जो चीज आ रही है इसमें ये देखो, माजुली के बारे में थोड़ी सी मैं बात करता हूं यहाँ पे, थोड़ी सी अगर मैं माजुली के बारे में बात करूं तो Majuli is the core of Assamese neo Vaishnavism, the river island, ठीक है, क्या है, रिवर आइलैंड है आपका, ओवर द रिवर ब्रह्मपुत्र। अब ये कौन सी नदी में क्या उसमें बना है, ब्रह्मपुत्र नदी में, Have dozens of Vaishnavite monastery, जहां बहुत सारी मोनेस्ट्रीज हैं जो पाई जाती हैं लोकली, उनको बोला जाता है सत्रास। इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है। वहां पे एक लोकल्स जो हैं परफॉर्म भावना। भावना क्या है? Traditional form of drama. Bhavana is a drama जो माजुली द्वीप के निवासी वहां पे प्ले करते हैं, जहां पे आर्टिस्ट क्या करते हैं? मिथोलॉजिकल करेक्टर्स प्ले करते हैं। Bhavana was started in the fifteenth और sixteenth century by a socio religious reformer and a figure of importance in the cultural religious history of Assam. उनका नाम था श्रीमंत शंकरदेव, इन्होंने ये चालू किया था। तो ये आपको पता होना चाहिए। I think ये किसी ने आज तक इन्फॉर्मेशन आपको दी नहीं होगी, बट मैं दे रहा हूं, तो इसको याद रखना। पेपर में अगर मैं defence exams की बात करूं, यूपीएससी एग्जाम्स की बात करूं, तो आपको कट टू कट आंसर्स नहीं आएंगे बहुत बार, आपको हिडन इन्फॉर्मेशन भी ले ली जाएगी। जैसे मैंने जो नीचे इन्फो दिया इस पे भी सवाल बनेंगे, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, आगे चलता हूं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पांच, अगला आता है हमारा क्वेश्चन नंबर पांच, AstroSat. AstroSat is a space telescope launched by the which country? अब ये एस्ट्रोसैट की कहानी क्या है भैया? एस्ट्रोसैट अपना इंडिया का है, ठीक है। इसको किसने लॉन्च किया था? ISRO, Indian Space Research Organisation, हमारे इसरो ने लॉन्च किया था। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है तुम लोग मुझे कमेंट बताओ। और हाँ, like share and subscribe this session, आपके प्यार की भाई को बहुत जरूरत है इस टाइम पे, तो इस सेशन को उन सभी बच्चों तक पहुंचा देना जो वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। मैं ऐसे current affairs लाऊंगा कि पेपर में कुछ भी बाहर से नहीं आएगा तुम्हारा। इतने सारे एग्जाम्स डिफेंस के पास करने के साथ साथ मैंने और भी बहुत सारे एग्जाम्स दिए हैं, उनको निकाला है, तो वो सारा नॉलेज आप लोगों के ही काम आने वाला है। तुमको दस जगह जाने की जरूरत नहीं है, तुम केवल यही कंटेंट कंज्यूम करोगे, तुम्हारा पेपर बड़े प्यार से निकल जाएगा current affairs और जीके जीएस का। ठीक है, तो इंडिया का जो एस्ट्रोसैट स्पेस टेलीस्कोप है, अब मैं उसको बताता हूं उसका क्या है। उसने एक मेजर माइलस्टोन अचीव क्या किया है कि इसने डिटेक्ट किया है six hundred gamma ray burst, GRB। ठीक है, represent either the death of a massive merger of a neutron star. यहां पे क्या होता है, एस्ट्रोसैट को 2015 में लॉन्च किया गया था। इसकी जो सर्विस लाइफ थी ना, जो लाइफ थी वो पांच साल की थी, यानी पंद्रह से यानी बीस तक, पर ये ओवर चल रहा है, यानी कि अपनी सर्विस लाइफ एक्सीड करने के बाद भी ये जिंदा है, अभी भी चल रहा है काम इससे। तो लाइफ स्पैन तो इसका ऑलरेडी पूरा हो गया, but it is still functioning and making important observation, observations दे रहा है और भेज रहा है वापस अर्थ पे। तो बढ़िया है ना यार, देखो कितनी ड्यूरेबल चीज बना दी है इसरो ने। ठीक है, तो ये याद रखना है, किसने बनाया है एस्ट्रोसैट को, इसरो ने बनाया है और इसने अपना 2015 में लॉन्च किया गया था। आगे आता है अगला question, which name has been given to the moon of asteroid named Dinkinesh discovered recently by NASA's Lucy spacecraft. अब ये लूसी जो है, this is Lucy is a spacecraft जो कि नासा का है, नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन है ना, ये अमेरिका का है, NASA is a space agency of USA, है ना। अब उसने एक एस्टेरॉयड दिनकिनेस है, उसका मून ढूंढा है, उसका नाम है सेलम। अब इसके बारे में थोड़ी सी आगे इंफॉर्मेशन मैं बताऊंगा, थोड़ा सा समझो ये क्या कहानी हो रही है। तो लूसी जो स्पेसक्राफ्ट है ना बेटा, ये नासा का स्पेसक्राफ्ट है। लूसी जो है नासा का लूसी स्पेसक्राफ्ट है, जिसने एस्टेरॉयड ढूंढा कौन सा, दिनकिनेस नाम से, which flew past last month has a tiny contact binary moon. दो स्पेस रॉक्स जो हैं जेंटली जो एक दूसरे के अगेंस्ट रेस्ट कर रहे हैं, और इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन इसने अप्रूव किया है इसका नाम सेलम। जितने भी ये एस्टेरॉइड्स होते हैं, जो सेलेस्टियल बॉडीज होती है ना बाहर के, जो अर्थ के बाहर के स्पेस में जो पाए जाते हैं, उनको इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन जो है ना वो नोमेनक्लेचर उसका करती है। तो उन्होंने इसको नाम दिया है सेलम। अब भाई साहब इसका नाम जो है ना, ये मतलब होता है इसका पीस, इसका नाम का मतलब होता है पीस, इथोपियन लैंग्वेज में इसका नाम होता है पीस। अब ये नाम क्यों दिया गया? ये दो फेमस फॉसिल्स हैं जो डिस्कवर किए गए थे कहां पे, इथियोपिया में। इथियोपिया की कैपिटल है अदिस अबाब, याद रखना, ठीक है। Dinkinesh is the Ethiopian name for the 3.18 million old Lucy fossil, जो कि मिला था कहां पे, यहां पे, ठीक है। और सेलम जो था वो तीन साल, थ्री ईयर ओल्ड एक बच्चे का फॉसिल है जो 2000 में मिला था कहां पे, दिकिका नाम की जगह पे, belonging to the same species as Lucy and dating over 1 lakh year earlier than her. तो इन दोनों का नोमेनक्लेचर इस हिसाब से हुआ है। अगली चीज अगर मैं बताऊं, अगली चीज पे चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 जो है तुम्हारा, SWISS and STEP instruments are related to which mission of ISRO? तो आदित्य एल वन से रिलेटेड है। ये किससे रिलेटेड है? Aditya L, Aditya L one. Aditya L one आपका सन को, सन की तरफ जाने वाला हमारा मिशन है। इस सेशन को ज्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, 15-20 मिनट में खत्म करा दूंगा, बिकॉज जरूरी है समय के साथ चलना, ठीक है। तो आदित्य एल वन जो है उसने क्या किया है, दो कटिंग एज पार्टिकल स्पेक्ट्रोमीटर्स ने डाटा इकट्ठा करना चालू कर दिया है। स्विस और स्टेप्स जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, Aditya solar wind particle experiment payload have detected protons, helium ions and energy histograms. SWISS जो है 360 डिग्री कवरेज करता है, डायरेक्शनल मॉनिटरिंग करता है, है ना, जो बताएगा क्या, सोलर विंड प्रॉपर्टीज बताएगा, वेरिएबिलिटीज बताएगा एंड उसका लिंक बताएगा स्पेस वेदर कि वो अर्थ को इन्फ्लुएंस करेगा या नहीं करेगा, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, ये किसके अंदर आते हैं दोनों के दोनों इंस्ट्रूमेंट्स, आदित्य एल वन के अंदर, ठीक है। आपको याद होना चाहिए किसके अंदर आते हैं, आदित्य एल वन के अंदर। यहां पे मैंने आंसर यहां पे नीचे डाले हुए हैं ताकि तुम लोगों को याद रहे, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बता रहा है, Indian activist Safina Hussain who has been awarded the prestigious 5 lakh euro, 5 lakh dollar Wise prize recently awarded for work related to. अब ये जो है ना, ये इनो गर्ल, इन्हें गर्ल एजुकेशन के कंडीशन में, इनको गर्ल एजुकेशन के केस में ये मिला है। कहां, किसमें मिला है इनको, गर्ल एजुकेशन में। She has gotten it for girl education, ठीक है।
सफीना हसन को पांच लाख डॉलर का, ठीक है, इसमें इनको ये प्राइज मनी मिलेगी और इनको क्या मिलेगा, मेडल मिलेगा, ये सारी चीजें इनको इसमें मिलेंगी। अगला क्वेश्चन आता है question number nine, that is which country is recently elected to the International Maritime Organization Council with the highest tally. India को वापस से भाई साहब मिल गया है दर्जा। इंडिया अपना प्यारा भारत, हमारा प्यारा भारत, हमारा भारत देश, इंडिया को I M U, I M O ने री इलेक्ट कर लिया है, है ना। री इलेक्शन हुआ इंडिया का। दस अलग स्टेट्स हैं उनका, उनके साथ और कौन कौन है, Australia, Brazil, Canada, Australia, Brazil, Canada, France, Germany, Netherland, Spain, Sweden and United Arab Emirates. जो भी बच्चे मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, defence exam master को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। इसकी पीडीएफ आपको कम्युनिटी पे मिल जाएगी और टेलीग्राम पे मिल जाएगी। चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, फटाफट से हम लोग आगे बढ़ेंगे भाइयों और बहनों क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। NOAA ocean exploration researchers have found सोलह सौ मीटर का एक सी माउंट मिला है। किस ओशियन में मिला है? ये मिला है आपको पैसिफिक ओशियन में। किस ओशियन में मिला है बेटा? पैसिफिक ओशियन के अंदर ही आपको मिला है। ये जो आंसर है इसका यहां पे मैंने नीचे डाला हुआ है, ठीक है। सी माउंट क्या है, ये कहां मिला है? Pacific floor of the coast of Guatemala, Guatemala के पास, ठीक है ना। अंडर वाटर माउंटेन है। क्या है ये? अंडर वाटर माउंटेन है ये, this is under water mountain, याद रखना, ठीक है ना। अब एक्सटिंक्ट वॉल्केनो का हिस्सा हो सकता है ऐसा बोला जा रहा है, which is nearly twice the height of Burj Khalifa. Burj Khalifa तुमने सुना है दुबई में है, उसकी हाइट का डबल है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, फटाफट से मूव करते हैं। हैप्पी न्यू ईयर अगेन। देखो पोस्टर वापस आ रहा है, तुम लोगों को नई साल के सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। क्वेश्चन नंबर इलेवन बोल रहा है कि हमारा which city is the host of the Indian first Indian art architecture and design biennial. ये नई दिल्ली में हुआ है भाई साहब ये कार्यक्रम। ये कार्यक्रम कहां पे हुआ है आपका? नई दिल्ली में। यहाँ पे मैंने आंसर दे रखा है ऑलरेडी, ये हुआ है आपका न्यू दिल्ली। रेड फोर्ट से मोदी जी ने इसका इनॉग्रेशन किया था, Indian art agriculture and design biennial, I A A D B इसको बोला जाता है। इस प्रोग्राम के दौरान क्या हुआ, उन्होंने आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन का भी उद्घाटन किया है ना। ऑल्सो इन्होंने एक स्टाम्प भी लॉन्च की थी इस दौरान। Which union ministry launch the Harit Sagar guideline. अब यार देखो सागर के बारे में बात हो रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का ही होगा या ministry of port shipping and waterways, ठीक है। कौन सी मिनिस्ट्री हो गई? Ministry of port shipping and waterways की है। Option A is the answer. यहाँ पे मैंने आंसर ऑलरेडी यहाँ मेंशन करा हुआ है। अब इसमें हो क्या रहा है कार्यक्रम, देखो इसमें गाइडलाइंस प्रोवाइड ग्रीन इंटरवेंशंस लिए जाएंगे ताकि ship to shore power supply जो है इलेक्ट्रिफिकेशन हो सके पोर्ट्स का, और ऑल्टरनेट फ्यूल्स जैसे कि green hydro green hydrogen, green ammonia, methanol को पोर्ट्स में यूज किया जा सके, फॉसिल फ्यूल्स पे निर्भरता कम करी जा सके और रिन्यूएबल सोर्सेज को और जो क्लीन एनर्जी है उसको यूज करने पे ज्यादा जोर दिया जाएगा, ठीक है ना। यानी कि increase the share of renewable energy. अभी मैंने बताया था ऐसी एनर्जी सोर्सेज जिनको बार बार पैदा किया जा सकता है, है ना, नेचुरल होते हैं, जैसे सोलर एनर्जी हो गई आपकी रिन्यूएबल है, विंड एनर्जी हो गई रिन्यूएबल है, ये सारे रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज होते हैं। अब आता है आगे, Question number 13, famous Kesavananda Bharati judgment. Kesavananda Bharati की judgment was delivered in which year? 1973। ये हुआ था भाई साहब 1971 के दौरान, 1973, ठीक है। इसका आंसर है करेक्ट ये। तो सुप्रीम कोर्ट ने वीडियो प्रोड्यूस किया कि 10 different Indian language history of the Kesavananda Bharati judgment. यहां पे क्या हुआ था, 24 अप्रैल 1973 को, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने, जिसमें 13 जज थे, largest in the history of country till date, propounded the basic structure doctrine. उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन दी थी भाई। क्या दिया था उन्होंने? बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन दी थी, जहां पे क्या किया गया था, उन्होंने बोला कि जजेस की जो मेजोरिटी थी वो सेवन इज टू सिक्स थी। उन्होंने बोला कि पार्लियामेंट कैन नॉट अमेंड और abrogate the fundamental features और the soul of the constitution. Soul of constitution क्या है तुम लोग मुझे बताना, ठीक है, including the role of law and independence of the judiciary. हमारे यहाँ पे इंडिपेंडेंट सरकार उसके मामले में हस्तक्षेप नहीं कर सकती, ये चीज याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, फटाफट से करते हैं। Food and Drug Administration approved a treatment for which disease based on the CRISPR gene editing technology? इसका आंसर है तुम्हारा सिकल सेल डिसीज, ठीक है। ये सिकल सेल डिसीज पे इन्होंने कार्यक्रम किया है। अब इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल मैंने नीचे दे रखी है, मैं आगे चलूंगा फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 15, प्रशांत अग्रवाल को न्यूज में थे जो रिसेंटली, किस प्रोफेशन से रिलेटेड है? वो एक सोशल वर्कर है, he is a social worker बेटा। क्या है वो? He is a social worker. उन्होंने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उनको best personality empowerment for differently abled लोगों के लिए वो काम करते थे, उनको अवार्ड मिला है। वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 16, recently new species of amphioid Demarcostia alensis was discovered in which state? ये मिला है आपका उड़ीसा में। उड़ीसा में मिला कहां पे है इसके बारे में भी मैं बता देता हूं। उड़ीसा में ये आपको मिला है चिल्का लेक। अब चिल्का लेक जो है वो उड़ीसा में है, ये तुमको याद होना चाहिए। चिल्का झील कहाँ है? उड़ीसा के अंदर। क्वेश्चन बन जाता है इस पे भी, ठीक है। और एक साइंटिस्ट थे प्रोफेसर एलन मायर्स, उनके नाम पे इसका नाम नोमेनक्लेचर करा गया है, ठीक है। ये एक स्पीसीज है। अब अगला क्वेश्चन आता है question number 17, Anand marriage act has been implemented J and K, the act gives statutory recognition to, ये Sikh marriage and wedding rituals के बारे में है बेटा। किसके बारे में है? Sikh marriage and wedding rituals. Option number C is the answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18, India first gymnosperm garden has been established. कहां पे बना है जिम्नोस्पर्म गार्डन? ये बना है आपका उत्तराखंड के अंदर। कौन से स्टेट के अंदर बना है? उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। यहाँ पे मैंने करेक्ट आंसर दे रखा है। यहाँ पे अलग अलग कॉनिफेर स्पीसीज होंगी, है ना। उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में 8000 फीट के एलिवेशन पे पब्लिक विजिट के लिए मार्च 2024 से खुल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 आता है, फटाफट से हम करते हैं इसको। What is the name of the settlement in China's, what is the name of the settlement in China's Shannan क्या है prefecture where evidence of the oldest domesticated yak, यानी याक को गाय भैंस की तरह पाल के रखा जाता था। ये कहां पे प्रूफ मिला है इसका? ये मिला है बंगा करके एक जगह है, यहाँ पे क्या करके जगह है? बंगा करके यहाँ पे एक जगह है, वहां पे इसका प्रूफ मिला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है तुम्हारा Recently, Indian lawyer Uma Shekhar was re-elected to the governing council of the International Institute of Unification of Private Law, UNIDROIT. UNIDROIT कहां पे बेस्ड है? UNIDROIT is basically based out of Rome, ठीक है, रोम में है यूनिड्रॉट। यूनिड्रॉट जो है क्या है इसका full form? International Institute of Unification of Private Law. ये रोम में बेस्ड है, इटली की राजधानी है। अब आता है प्रशांत अग्रवाल, अगेन वो एक सोशल वर्कर हैं, उनके बारे में क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ठीक है। According to the I Q air, air quality of which city was the worst in the world? भाई साहब इसमें लाहौर आ गया चपेटे में, इसका आंसर है लाहौर। लाहौर पाकिस्तान के अंदर है, आप सब लोग जानते हो, ठीक है। सबसे ज्यादा गंदी एयर क्वालिटी थी लाहौर की। अगला क्वेश्चन आता है, लाहौर सेकंड लार्जेस्ट सिटी माना जाता है पाकिस्तान का, ठीक है। Last month Lahore was followed by Delhi at 302 and Karachi at 204। Recently India celebrated 50 years of diplomatic ties with which country? 50 साल हो गए हमारे पास डिप्लोमेटिक टाइज के, किसके साथ? रिपब्लिक ऑफ कोरिया के साथ हमारे 50 साल पूरे हो चुके हैं बच्चों। नरेंद्र मोदी जी ने अपनी ग्रीटिंग्स दी उनके वहां के राष्ट्र जो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति हैं मिस्टर यूक यून सुक देओल, यून सुक देओल, यून सुक योल को उन्होंने अपनी शुभकामनाएं भेजी कि 50 साल हो गए हैं डिप्लोमेटिक टाइज के। 1973 में हमारा डिप्लोमेटिक रिलेशन उनसे स्टेब्लिश हुआ था, है ना। तो ट्रेड वॉल्यूम जो है हमारा उनके साथ बहुत बड़ा ट्रेड है, 27.8 बिलियन डॉलर लगभग का हमारा ट्रेड होता है कोरिया के साथ। तो उसके बारे में यहाँ पे ये सारी चीजें हो रही हैं। अगला क्वेश्चन आता है बच्चों, और यहाँ पे मैंने पूरी डिटेल्स आपको दी हैं ताकि आपको एक एलेबोरेटेड अप्रोच मिले तैयारी करने की। ये आपको पीडीएफ मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। विकसित भारत एट 2047 इनिशिएटिव लॉन्च किया था आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने, किस वजह से? Aims to engage youth to contribute idea. Modi ji ने आग्रह किया कि आप यूथ आए, अपने आइडियाज दे, स्टार्टअप्स के बारे में बात करें, अलग अलग आइडियाज एंड थॉट प्रोसेस के बारे में बात करें। तो इसका आंसर क्या है? एलिमिनेट एंगेज यूथ, है ना, engage youth to contribute ideas, ये है इसका आंसर, ठीक है। इसके बारे में मोदी जी ने बात की। तो वर्कशॉप्स कराई जाएंगी ताकि यूथ को क्या हो, इंटरेस्ट डेवलप हो जाए, ताकि नेशन को हम भारत को 2047 तक डेवलप्ड कंट्री में कन्वर्ट कराने का प्लान है भारत सरकार का, तो उसमें यूथ का एक बहुत बड़ा योगदान होगा। और मैं आप लोगों से भी ये गुजारिश करूंगा, तो जो भी कर रहे हो, जहां भी कर रहे हो, जिस भी हाल में हो, नेक्स्ट लेवल करो। पढ़ाई कर रहे हो तो बहुत अच्छे से करो, कोई बिजनेस कर रहे हो तो वो भी बहुत अच्छे से करो, ताकि तुम ज्यादा से ज्यादा देश की ग्रोथ में कंट्रीब्यूट कर सको, ठीक है। यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ आप देखो, सोशल प्रोग्रेस देखो, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी पे आप काम कर सकते हो, good governance and then other other अलग अलग डोमेन्स हैं। आगे चलता हूं मैं, क्वेश्चन नंबर 25, which institution launch its retail division for providing loans to borrowers in the PM Kusum scheme? In ये है आपका इरेडा, इसका आंसर क्या है? IREDA, International Renewable Energy sorry Indian Renewable Energy Development Agency Limited, IREDA जो है उसने लॉन्च किया है रिटेल डिवीजन। ये क्या करेगा? लोन देगा बोरोवर्स को पीएम कुसुम स्कीम में, ताकि आप रूफटॉप सोलर लगा सको, business to consumer B to C sectors में, एंड स्ट्रेटेजिक डिवीजन बन सके फिफ्थ December 2023 तक। इरेडा जो है उन्होंने एक सस्टेनेबल इन्वेस्टिंग का वो लगा, एक दो परसेंट एसेट अंडर मैनेजमेंट का वो लिया है इन्होंने।
Domestic pension insurance fund to renewable energy bond. इस तरीके से भी इन्होंने यहाँ पे काम किया है। क्वेश्चन नंबर 26 आता है, which country recently devalued its currency peso against dollar significantly recently? Argentina. Argentina की कैपिटल है क्या? अर्जेंटीना की क्या है कैपिटल? ब्यूनस आयर्स, ठीक है। और उसकी करेंसी क्या है? पेसो, ठीक है। भाई साहब वहां पे महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ती जा रही है कि हर महीने 100% के हिसाब से बढ़ जा रहा है इन्फ्लेशन। एक यूएस, एक अर्जेंटीना पैसो बराबर 800 यूएस डॉलर, 800 पैसो बराबर एक यूएस डॉलर है। सोचो कितनी बड़ी महंगाई वहां पे, कितनी तगड़े रेट पे चल रही है, है ना। ऑलमोस्ट 100% एनुअली बढ़ रही है वहां महंगाई, इस वजह से ये स्टेप लिया गया है। Indian Navy recently reinducted which ship that returned from Maldives with after extensive repairs and upgrades to the naval dockyard Visakhapatnam. अब क्या हुआ, आईएनएस तारमुगली है उस शिप का नाम। ये शिप हमने, अ, मालदीव्स को गिफ्ट में दिया था, है ना। ये 22 साल पुराना एक फास्ट अटैक क्राफ्ट है आईएनएस तारमुगली, जिसकी कमीशनिंग सेरेमनी हुई है कहां पे? विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम में कमांड है क्या है बताओ मुझे कमेंट्स में। आई-, इंडियन नेवी की कुछ एक बहुत बढ़िया चीज है, बड़ा एक, अ, फॉर्मेशन है, जो कौन सी है वो आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे। ओरिजिनली इसका नाम था INS Tillanchang. When first commissioned in the Indian Navy, the ship was gifted to Maldives National Defence Force. 2006 में हमने गिफ्ट कर दिया, उनका नाम था एमसीजीएस हुरावे। अब डिप्लोमेटिक टाइज हुए वहां पे, नया, नया कौन आ गया वहां पे? प्रेसिडेंट आ गया नया, मोहम्मद माइजू। अब टाइज थोड़ी सी दिक्कत में है, उन्होंने वापस कर दिया जहाज, हमने अपना जहाज वापस ले लिया, हमने कहा कोई दिक्कत नहीं, भेज दो भाई, अपना ही सामान है। हमने भेजा, रिफिट किया उसको, रीबर्स किया, वापस से कमीशन कर दिया, किस नाम से? आईएनएस तारमुगली। अच्छा है ना, अपना सामान वापस आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, आप नहीं लेना चाहते कोई नहीं, हमारे पास वापस भेज दो। Okay, the term barracuda that was recently in news denotes. Barracuda क्या है? अब मैं तुम्हें कहानी बताता हूं इसकी, बाराकूडा की क्या है। ये है बेटा सोलर इलेक्ट्रिक बोट है। एक ना कंपनी है, एक कंपनी है जिसने ये लॉन्च करी है, नेम्ड बाराकूडा। ये नवल नेवाल्ट सोलर एंड इलेक्ट्रिक बोट्स जो कोची में बेस्ड है, ठीक है ना। अब इसको इंट्रोड्यूस करेगा मझगांव डॉक लिमिटेड एट मुंबई, ठीक है ना। इसकी स्पीड है लगभग 23 किलोमीटर पर आवर। इसमें 6 किलोवाट के सोलर पैनल्स लगे हुए हैं और इलेक्ट्रिक मोटर लगी हुई है ट्विन, तो जीरो एमिशन इलेक्ट्रिक बोट है। अभी तक डीजल वाली होती थी, अब ये जीरो एमिशन वाली। क्वेश्चन नंबर 29, किसको अवार्ड दिया गया है prestigious Royal Society of Chemistry's Nyholm Prize for Education? ठीक है, इसका आंसर है सविता लडागे, इनको ये प्राइज मिला है, सविता लडागे को ये प्राइज मिला है, ठीक है ना। प्रोफेसर जो है ये मुंबई की Homi Bhabha Centre for Science Education, जो कि आता है Tata Institute of Fundamental Research के अंदर, has been awarded the prestigious Royal Society of Chemistry's Nyholm Prize for Education. उन्होंने केमिस्ट्री के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान दिया है, इसकी वजह से उनको ये प्राइज मिला है। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, किस इंडियन इंस्टीट्यूट, कौन सा इंडियन इंस्टीट्यूट सेट कर रहा है Kotak School of Sustainability in Kotak Mahindra Bank के साथ सेटअप टाई अप करके ये लोग बना रहे हैं क्या? Kotak Indian Institute of Kotak School of Sustainability. ये है आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर सबसे पुराना आईआईटी में माना जाता है, ठीक है।
इसी तरीके से तुम्हारा अगला क्वेश्चन आ गया 31, which is the implementing agency for Indian Forest and Wood Certification Scheme that was introduced recently. अब ये वुड सर्टिफिकेशन कौन करेगा भाई साहब? Indian Institute of Forest Management, ठीक है। इसका आंसर है Indian Institute of Forest Management, answer is B, ठीक है। मैंने यहाँ पे भी आंसर दिया हुआ है, ये करना जरूरी था इसलिए इसको इंप्लीमेंट कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 32 आता है, which country has recently implemented online safety act 2023 to regulate online speech and media. ये है आपका आंसर इसका उत्तर यूके, यूनाइटेड किंगडम, है ना। इन्होंने ये रेगुलेट किया ऑनलाइन स्पीच एंड मीडिया को, ताकि प्राइमरी गोल जो है इसका ऑनलाइन एनवायरनमेंट एक सेफ ऑनलाइन ग्लोबल एनवायरनमेंट बनाया जा सके, इसके लिए इन्होंने ये इंप्लीमेंट कर दिया है भाई और बहनों। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 33 हमारा, आप यहाँ पे हमें फॉलो कर सकते हैं, इस पीडीएफ में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। किस स्टेट ने ओवरटुक किया है तमिलनाडु को as emerging second largest economy after Maharashtra? भाई साहब इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। यूपी जो है आफ्टर महाराष्ट्र सबसे बड़ा राज्य है जो जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है। अगर महाराष्ट्र लगभग लगभग महाराष्ट्र के बारे में अगर मैं बात करूं, महाराष्ट्र का जीडीपी में 15.7% का शेयर है, तो यूपी नियरली 9.2% कंट्रीब्यूट करता है। ये सब पॉसिबल हुआ है जो उत्तर प्रदेश के हमारे माननीय मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी, उनके कुछ ऐसे फैसलों की वजह से कि इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा आ रही हैं, बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट ला रही हैं, तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन भी हमारा बढ़ गया है। तो उसकी वजह से क्या हुआ है, इंडस्ट्री फ्रेंडली वो पॉलिसीज बनाते हैं, कंपनीज आती हैं, अपना सेटअप करती हैं और पैसा आता है, तो ऑब्वियसली इंडस्ट्रियल ग्रोथ और इकोनॉमिक ग्रोथ होती ही है स्टेट की। तो ये सारा था। अगला क्वेश्चन आता है, योग माया टेम्पल रिसेंटली जो न्यूज में था किस सिटी में है? बेटा ये है आपका नई दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर है योग माया टेम्पल, ठीक है ना। ये कृष्ण जी की बहन थी योग माया, इनके नाम ये मेहरौली में एक जगह, मेहरौली करके यहाँ दिल्ली में एक जगह है, वहां पे बसा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 35 आता है बच्चों, किस मिनिस्ट्री ने डेयर टू ड्रीम स्कीम निकाली है हमारे फॉर्मर राष्ट्रपति डॉक्टर कलाम साहब की याद में? डी ये है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। अब स्पेसिफिकली अगर मैं बताऊं तो डीआरडीओ, डीआरडीओ ने एक innovation and creativity among individual innovator startups को इंप्रूव करने के लिए, स्टार्टअप्स को प्रमोट करने के लिए, उनके सजेशंस को लाने के लिए ये स्कीम लॉन्च करी। 19 में लॉन्च हुई थी, है ना। ये एक अपॉर्चुनिटी देती है स्टार्टअप्स को, इनोवेटर्स को कि आप अपने आइडियाज को शेयर करो हमारे साथ। जो भी लोग 18 साल से ऊपर हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं इंडिया की डिफेंस में, एरोस्पेस कैपेबिलिटीज को बढ़ाने में, है ना। अब यहाँ पे बहुत सारे चीजें हैं कि प्रपोजल आप ला सकते हो, साइंटिफिक साउंडनेस होनी चाहिए, डिजाइन कंप्लीटनेस होनी चाहिए, मेरिट होनी चाहिए, टेक्नोलॉजिकल रेडीनेस होनी चाहिए, है ना, इनोवेशन करने की क्षमता होनी चाहिए, ताकि आप डिफेंस और एरोस्पेस सेक्टर में अपना योगदान दे सको। तो मैदान खुला है यार, अगर आप कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हो तो please do and participate there, ठीक है। How many corridors are being developed under the National Industrial Corridor Development Programme NICP? यहां पे बनेंगे बेटे 11 कॉरिडोर, 11 कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं। Option B is the answer, ठीक है। थोड़ी सी यहां पे मैंने इसके बारे में डिटेल दी है कि हमने एडीबी, एडीबी का हेडक्वार्टर बेटा कहां पे? एडीबी का हेडक्वार्टर है मनीला, फिलीपींस की राजधानी, ठीक है। तो 15 दिसंबर 2023 को 250 मिलियन डॉलर का हमने क्या लिया, उठाया लोन, जो कि सपोर्ट करेगा इंडस्ट्रियल कॉरिडोर डेवलपमेंट को, ठीक है। यहाँ पे जितने भी 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, उसमें पैसा भी तो लगेगा ना, तो उसको बनाने के लिए हमने एडीबी से उठाया है लोन। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। Question number 37, India conducts military exercise Al Naja eastern bridge Naseem Al Bahr, किस कंट्री के साथ? भाई साहब ये सारी एक्सरसाइज होती है बेटा ओमान के साथ होती है। पेपर में आने वाला है question, cds, afcat, NDA, defence exam या वनडे एग्जाम, सब में ये क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब हमारी तीन एक्सरसाइज होती हैं, ओमान के साथ हुई है हमारी एक्सरसाइज, इसके बारे में मैं थोड़ा सा अगर तुमको बताना चाहूं तो ये देखो, आर्मी की जो एक्सरसाइज है उसका नाम होता है अल-नाजा, एयरफोर्स की जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम होता है ईस्टर्न ब्रिज, एंड नेवी की जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम होता है नसीर अल बहर, ठीक है। तो ये 1 2 3, इन तीनों का नाम सब बच्चे याद रखेंगे, ताकि दोनों के बीच maritime cooperation, connectivity, energy security, space, digital payment, इन सब चीजों को लेके बातचीत हुई है, है ना। हमारा को 10 साल का आगे 8-10 साल, 8-10 एरियाज पे हमने पार्टनरशिप की है, तो ये सारी चीजें भी हो रही हैं, तो आपको याद होना चाहिए क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 38, किस रीजन में you will find tribal practising traditional Kumari cultivation? ये कुमेरी कल्टीवेशन जो है ना, ये मेनली पाया जाता है वेस्टर्न घाट्स में। अब इसमें गोवा वाला जो एरिया है ना वो आ गया, option number D is the answer इसका। तो गोवा के आसपास का जो है ना कुमेरी फार्मिंग प्रैक्टिसेस जो है वो गोवा के आसपास सत्तारी डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे आपको पाई जाएंगी। क्वेश्चन नंबर 39 आता है बच्चों, इसके बारे में थोड़ी सी मैंने इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि वेस्टर्न घाट्स में पर्टिकुलरली गोवा के पास ये सीन है। तो happy new year in advance सबको। अगला क्वेश्चन आता है, हरियाणा इमर्ज हुआ है विक्टोरियस विजय हजारे ट्रॉफी हरियाणा ने 2023-24 में जीते, किसको हराया है इन्होंने? तमिल राजस्थान, इन्होंने बाय डिफीटिंग राजस्थान, राजस्थान को हरा के इन्होंने जीत ली है, ठीक है ना। अब तमिलनाडु के पास सबसे ज्यादा विजय हजारे ट्रॉफी का रिकॉर्ड है, वो 5 बार जीता है Tamil Nadu, hold the record for the most titles. तो जीता कौन? हरियाणा। हराया किसको? राजस्थान को, ठीक है। इन देयर फर्स्ट, हरियाणा का पहला टाइटल और उनका डिबट फाइनल था, ठीक है ना, पहली बार वो फाइनल में पहुंचे थे। Whose forthcoming memoir is titled Four Stars of Destiny। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि ये है एक ये ये किसकी किताब है? जनरल एम एम नरवाने की, ठीक है, जो कि हमारे पूर्व आर्मी चीफ भी रह सके हैं, general M M Naravane, Manoj Mukund Naravane, former army chief. तो उनकी जो फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी है उसमें बताया गया है कि उनको कैसे एक सरप्राइज लगा जब ये अग्निपथ की स्कीम अनाउंस हुई, उनको लगा कि ये एक टेस्ट रन होगा, बट ये पूरी तरीके से इंप्लीमेंट कर दी गई जवान भर्ती के लिए सारी फौज फौजेस में, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सब में। तो उसके बारे में इन्होंने बात करी गई है और वो उनको काफी शॉकिंग था कि ये 4 साल के लिए ही इंप्लीमेंट की जा रही है। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि किसकी किताब थी four stars of destiny, general M M Naravane की।
क्वेश्चन नंबर 41, 50 क्वेश्चन है, टेंशन मत लो, बस 50 क्वेश्चंस मैं करवाने वाला हूं। Which state is the main state partner of the international Gita seminar and Gita Mahotsav? भाई साहब इसका आंसर है Haryana, Haryana is the answer, ठीक है। दो दिसंबर सत, दिसंबर 17 वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने इनॉग्रेट किया था। इसमें हरियाणा के जितने भी नॉर्थ जोन कल्चरल सेंटर है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, हरियाणा डेवलपमेंट बोर्ड है, टूरिज्म है, हरियाणा टूरिज्म, इन सबने कोलैबोरेट किया है और हमारे वाइस प्रेसिडेंट जो हैं श्री जगदीप धनखड़, उन्होंने इसको इनॉग्रेट किया था। Which place Dalai Lama recently inaugurated first international Sangha forum, इन्होंने की थी ये बोध गया में। बोध गया कहां पे है? बिहार। अब Bodh Gaya also related to Gautam Buddha, क्या हुआ था बोध गया में उनकी लाइफ का इंसिडेंट, ये तो मुझे कमेंट में बताओगे, ठीक है। क्या हुआ था यहाँ पे तुम लोग बताओ, ठीक है। 3 डे इंटरनेशनल संघा फोरम हुआ जो इनके ऑफिस की साइड से और इस तरीके से कंडक्ट करा गया। अगला क्वेश्चन आता है बच्चों, Which four cities are the venue of the sixth edition of the Khelo India Youth Games? Answer है आपका चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरई एंड तिरुचिरापल्ली, जिसको त्रिची भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये सिक्स्थ एडिशन है खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, आपको पता होना चाहिए जो यहाँ पे हो रहा है, जो जनवरी 19 से लेके 31 जनवरी 2023 तक होगा। पहले 5 एडिशन हो चुके हैं, है ना, have been held in Delhi, Pune, Guwahati and Panchkula and Bhopal. Upcoming edition कहां पे होगा? 4 सिटीज ऑफ तमिलनाडु, चेन्नई, त्रिची, मदुरई एंड कोयम्बटूर। आपको अगर ये चीजें याद रखनी है तो पहले कहां पे हुआ था, अब कहां हो रहा है, अगला वाला कहां पे होगा, सारा याद होना चाहिए। मैंने सारी इंफॉर्मेशन इसलिए पीडीएफ में दी है ताकि तुमको कंफ्यूजन ना हो, पेपर में सही से कर सको। अगला आता है नामदाफा। नामदाफा करके एक फ्लाइंग स्क्विरल है बेटा, रिसेंटली न्यूज में थी। ये किस वजह से थी और किस स्टेट या ड्यूटी से बिलोंग करती है, इस पे क्वेश्चन बहुत बार बनाया हुआ है। अरुणाचल में है ये, ठीक है। आफ्टर 42 साल एब्सेंस रही इसकी, 42 साल की एब्सेंस के बाद ये वापस दिखाई दी, ठीक है ना। फ्लाइंग स्क्विरल है, उड़ती हुई गिलहरी इसको बोल सकते हो, ठीक है ना। इसका एक नाम है विश्वामोयोप्टेरस विश्वासी। ये अरुणाचल में रिडिस्कवर हुई है। It is an endemic to Arunachal Pradesh, last described in 1981. The species was thought to be extinct and and confused with a similar species. और उसको बाद में माना गया कि एक दूसरी स्पीसीज मिल गई इसके, पर मिली नहीं थी। अब ये आती है क्रिटिकली इंडेंजर्ड वाली कैटेगरी में, आईयूसीएन। ऐसी प्रजातियां जो बिल्कुल विलुप्त हो चुकी हैं उनको बोला जाता है क्रिटिकली इंडेंजर्ड। आईयूसीएन की ये लिस्ट में शामिल कर ली गई थी, listed under schedule 2 of wild life protection. अगर आपने इसको मारा तो आपको जेल हो जाएगी, ठीक है। It was one of the 25 most wanted lost species targeted by global wild life conservation research for lost species initiative. ये इन्होंने खोजना चालू किया तो इनको मिल गई फाइनली। अब आता है अगला question, who has been recently awarded Sastra Ramanujan award 2023। ये मिला है तुम्हारा रुइक्जियांग झांग को, रुइक्जियांग झांग को मिला है, ठीक है। रुइक्जियांग झांग को ये अवार्ड मिला है। ये अवार्ड दिया जा मैथमेटिशियंस को दिया जाता है, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कले के हैं। युंगिंग टांग रिसीव द 2022 का अवार्ड। ऊपर वाले जो हैं इनको मिला था 22 में, इनको 2022 में मिला था और इनको 2023 का मिला है, ठीक है। इनको मिला है 2023 का, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। ये सेरेमनी हुई थी शस्त्रा कैंपस जो कि कुंभकोणम में है।
क्वेश्चन नंबर 46 आता है बच्चों इसी क्रम में आपका, which country was the guest of the eighth edition of Indian Ocean Naval Symposium Conclave of Chiefs? ये हुई थी आपकी थाईलैंड के अंदर, ठीक है, ये कहां पे हुई थी? थाईलैंड में, इंडियन ओशियन नेवल सिनोप्सियम। यहाँ पे chiefs of navy senior delegates from the बाईस सत्ताईस मेंबर या ऑब्जर्वर कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, है ना। IONS was conceived by Indian Navy, इसमें 2008 से पार्टिसिपेट कर रही है। इनॉग्रल एडिशन जो हुआ था 2008 में हुआ था हमारा नई दिल्ली में, उसके बाद से ये कंटिन्यूसली चल रहा है। नेवी जो था वो चेयरमैन था 2008 से 2010 तक, इस तरीके से तब से होती ही आ रही है, है ना। India is also scheduled to take over as the chair of 2025-27 में इंडिया वापस से चेयरमैनशिप लेगा इसकी during the ninth COC plan to be conducted in India in the end 2025। आपको पता होना है। क्वेश्चन नंबर 47 आता है, ये क्वेश्चन है मजेदार, इसको याद रखना। कौन सी स्ट्रेट जो कि रिसेंटली न्यूज में थी is also known as gate of tears in Arabic? इसका आंसर है तुम्हारा बब अल मंदेब। इसके बारे में थोड़ा सा अगर मैं तुमको इंफॉर्मेशन देना चाहूं, कौन सी स्ट्रेट है इसको ऐसा बोला जाता है। अब ये जो है बब अल मंदेब जो है एक नैरो स्ट्रेट है, जो क्या है स्ट्रेटेजिक चौक पॉइंट है ड्यू टू हाउथी अटैक। इसमें हाउथी अटैक बहुत ज्यादा होता है, टैंकर जो यहां से निकलेगा उस पर हाउथी रेबल्स है ना हमला करते रहते हैं भाई, ठीक है। रेड सी से निकलेगा, escalating the conflict and impacting global shipping. Global shipping क्या, हमला आप करोगे शिपिंग इंपैक्ट होती है, इस वजह से इसको रोका जाता है। तो ये जो है ना Bab al Mandeb strait, also known as the gate of tears in Arabic, इसको अरेबिक में क्या बोला जाता है बेटा? गेट ऑफ टीयर्स, ये अरेबिक लैंग्वेज में इसको बोला जाता है। It connects the Mediterranean Sea and the Indian Ocean via the Red Sea. किसके थ्रू? रेड सी के थ्रू। एंड सुएज कैनाल किस किस को कनेक्ट करता है? मेडिटेरेनियन सी को और इंडियन ओशियन को via Red Sea and the Suez Canal. ये याद रखना, इस पे क्वेश्चन बनना ही है। और it separate Africa from the Arabian Peninsula, Africa को अरेबियन पेनिनसुला से सेपरेट कर देती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है इसी क्रम में, Union government is planning to revive tax remission benefit on export of which item which was placed in the restricted category in mid 2022। चीनी को रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी में डाल दिया गया था 2022 में एक्सपोर्ट्स के में, ठीक है ना। अब उसको रिवाइव कर दिया है भारत सरकार ने, तो इसका आंसर क्या है? शुगर, यहाँ पे मैंने डाला भी हुआ है, ठीक है ना। इंटर यूनियन गवर्नमेंट ने इसको वापस से रेस्ट्रिक्टेड की कैटेगरी से हटा के ताकि रीइंबर्समेंट ऑफ टैक्सेस का कार्यक्रम चालू किया जा सके, है ना। अब जो जो स्कीम है ना reimbursement of duties and taxes on export product, ये है Ministry of Commerce and Industry की, बट इसको इंप्लीमेंट किया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू जो कि आती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है हमारा सेकंड लास्ट। रिसेंटली उत्तर प्रदेश ने इनॉग्रेट किया है दो शहरों के बीच में, दो जगहों के बीच में helicopter service between two intra district. अब भाई साहब ये हमारे गांव की बात है तो इसलिए मैं बता दूं, ये है आपका आगरा मथुरा के बीच में। Basically I am born and brought up in Mathura, जो कि मेरा होम टाउन भी है। तो वहां पे recently birth anniversary of former prime minister Shri Atal Bihari Vajpayee ji, Bharat Ratna Shri Atal Bihari Vajpayee ji की बर्थ एनिवर्सरी पे चालू किया गया। हमारे यहाँ के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी, वहां पे क्या हुआ है, intra state helicopter service from Bateshwar in Agra से लेके गोवर्धन इन मथुरा।
इस सेरेमनी के दौरान अटल जी की एक मूर्ति का भी अनावरण किया गया, ठीक है। तो ये बहुत बढ़िया चीज है यार, आगरा से मथुरा आ जाओ फट 10-15 मिनट में, आप मस्त हेलीकॉप्टर में बैठो सीधा लैंड करो। ट्राई करता हूं मैं इसको, कभी जाऊंगा जब घर, ठीक है। तो with reference to the astronomical bodies in news, what is Apophis? ये एक एस्टेरॉयड है। अब एस्टेरॉयड की डेफिनेशन क्या है ये तो मुझे कमेंट्स में भी बता सकते हो, ठीक है। अगर तुमको ज्योग्राफी से रिलेटेड, स्पेस से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताना, और इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना भाई वीडियो को, और उन सब बच्चों तक पहुंचा देना जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, है ना। एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज में एपोफिस है क्या चीज? नासा ने एक स्पेसक्राफ्ट भेजा था, रिटर्न स्पेसक्राफ्ट, क्या ताकि वो स्टडी कर सके एक एस्टेरॉयड की एपोफिस की, which will have an extremely close flyby of Earth in 2029. Apophis क्या है? उसको बोला गया है गॉड ऑफ केओस। एक एस्टेरॉयड है after the ancient Egyptian deity representing disorder and chaos. एक इजिप्शियन डेटी थे, उनके नाम पे इसका नाम ऐसे बना दिया गया है, ठीक है ना। जो स्पेसक्राफ्ट है वो ऑब्जर्व करेगा जो एस्टेरॉयड की ऑर्बिट है और उसकी जो फिजिकल सरफेस में जो चेंज हो रहा है अर्थ की ग्रेविटी के वजह से, वो कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, तो वो कहानी इस तरीके से कुछ चल रही है। तो बच्चों, मेरे प्यारे भाई और बहनों, ये हमारे कुछ 50 क्वेश्चंस थे यार, और ये मैंने आप लोगों को पढ़ाए, ठीक है। अब मैं यहाँ पे तुम लोगों की मदद के लिए अपना फिर से नंबर ड्रॉप करूंगा, जैसा कि मैं हर सेशन में करता हूँ। जो भी बच्चा एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है, पर्टिकुलरली defence exams के लिए मैं पढ़ाता हूँ, तो बच्चा मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करेगा, sir my name is so and so, my date of birth is, I am preparing for this exam, I need this help. Voice message छोड़ना, कोई ना कोई मेरी टीम से मैं कनेक्ट कर लूंगा। और सब बच्चों को मेरी तरफ से भाई साहब हैप्पी न्यू ईयर, ठीक है, हैप्पी न्यू ईयर 2024। बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत करो, अपने सारे सपनों को सच करो। और यहाँ पे हमारे कुछ बैचेस की डिटेल्स है। मेरा डिफेंस में अगर मैं बात करूँ, ट्राई शक्ति बैच है, nda से लेकर cds तक आप सॉर्टेड हो जाते हो। अर्जुन बैच आईएमए का हमारा चलता है, ट्राइडेंट बैच cds का चलता है, एंड देन एक afcat का भी बैच चलता है मेरा, जिसका नाम है तेजस बैच, और उसका passing percentage is more than 90%। 90% से ज़्यादा हमेशा बच्चे उसमें पास होते हैं, क्योंकि मैं सेलेक्टेड बच्चे ही लेता हूँ और पूरा उनसे जान लगा के मेहनत करते हैं उनके साथ, ठीक है। ये कुछ थी क्लासेस हमारी, ये बैचेस की डिटेल्स है, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं आगे, तो आगे कुछ नहीं है, आगे हो चुका है खत्म, ठीक है। तो ये था December 2023 का current affairs. 50 क्वेश्चन हैं, इनमें से पेपर में डेफिनेटली क्वेश्चन आने वाले हैं। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे, या आप मुझे डीएम कर सकते हो, किसी ना किसी नंबर पे रीच आउट करोगे तो कहीं ना कहीं से आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, defence exam master को, मेरा एक पॉडकास्ट भी आता है टॉक विद द लीजेंड, उसको भी आप देख सकते हो, जहाँ पे एक्स ऑफिसर्स अपनी जर्नी शेयर करते हैं अपनी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की लाइफ के बारे में, ठीक है। ऐसे ही पूरी 2023 की भी एक वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, जो कि लाइव क्लास होने वाली है बहुत जल्दी, उसको भी आप देखना, पुराने सारे सेशंस को देखो। एंड जय हिंद, I will see you in the uniform soon.